Hello everyone, welcome back to the channel. आज मैं आप सबके साथ शेयर करूँगी ये बहुत ही टेस्टी और हम सब की फेवरेट instant pizza की रेसिपी। आज हम इसे बिना ओवन के बनाएँगे और इसमें हम ईस्ट का भी इस्तेमाल नहीं करेंगे। 15 से 20 मिनट में ये रेडी हो जाता है और सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है। ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा परफेक्ट बनती है। इसमें हम बहुत कम चीज़ों का इस्तेमाल करेंगे। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम pizza के लिए डो रेडी कर लेंगे। 1 कप मैं यहाँ पे ले रही हूँ maida. आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा आटा भी मिला सकते हैं। नमक हम इसमें डाल देंगे, ज़्यादा नहीं ऐड करेंगे, थोड़ा सा ही डालेंगे। 1.5 चम्मच मैं यहाँ पे डाल रही हूँ baking powder. अब इन सभी ड्राई ingredients को मैं अच्छे से एक बार मिक्स कर लूँगी ताकि नमक और baking powder इसमें अच्छे से मिक्स हो जाए। 2 बड़े चम्मच मैं यहाँ पे डाल रही हूँ oil. आप चाहें तो ऑलिव oil या फिर वेजिटेबल oil का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हाथों से आप इसे अच्छे से मिक्स करें जब तक कि इसमें ब्रेड क्रम्स जैसा टेक्सचर ना आ जाए। इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसमें डाल देंगे करीबन 1/4 कप दही। दही डालने के बाद आप हाथों की मदद से इसे अच्छे से मिक्स करें और जिस तरह से हम आटा लगाते हैं उसी तरीके से आप इसका एक डो रेडी कर लें। इसमें हम बिल्कुल भी पानी का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं। दही से ये डो एकदम अच्छे से रेडी हो जाएगा। अगर आपको डो थोड़ा सा ड्राई लग रहा है तो आप इसमें 1 या 2 बड़े चम्मच दही ऐड कर लें। ऐसा करने से डो बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगा। अब एक हल्के गीले कपड़े से हम इसे ढक देंगे और इसे हम रेस्ट करने के लिए रख देंगे 15 से 20 मिनट के लिए, ताकि ये थोड़ा सा फूल जाए। ज़्यादा देर के लिए हम इसे नहीं रखेंगे क्योंकि instant pizza है। अब 15 से 20 मिनट के बाद आप देख सकते हैं कि हमारा डो बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो गया है और थोड़ा सा फूल गया है। अब हम फिर से इसे एक बार अच्छे से गूंथ लेंगे। यहाँ पे मैं एक नॉन स्टिक पैन का इस्तेमाल कर रही हूँ। डो को आप इसमें रखें और इस तरह से हल्के हाथों से इसे फ्लैट करते जाएं, बिल्कुल इस तरह से जैसे मैं कर रही हूँ। अब फोक की मदद से हम इसे प्रिक कर लेंगे ताकि हमारा बेस अच्छे से cook हो जाए। अब मैं यहाँ पे ले रही हूँ एक मोटे तले का तवा। इसे हम अच्छे से गर्म होने देंगे। ध्यान रखें कि तवा थोड़ा सा मोटा होना चाहिए। अब pizza बेस को cook करने के लिए हम उसे लो से मीडियम फ्लेम पे cook होने देंगे जब तक कि वो नीचे से हल्का सा ब्राउन ना हो जाए। फ्लेम को आप लो से मीडियम पे ही रखें।
अब तीन से चार मिनट के बाद आप देख सकते हैं कि हमारा pizza बेस थोड़ा सा फूल गया है और नीचे से भी उस पर बहुत अच्छा कलर आने लगा है। इस स्टेज पे हम इस पे लगा देंगे pizza sauce. आप चाहें तो होममेड सॉस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर आप स्टोर बॉट भी यूज़ कर सकते हैं। अब हम इसे अच्छे से pizza पे लगा लेंगे। इसमें अब हम ऐड करेंगे चीज़। मोज़रेला चीज़ का मैं यहाँ पे इस्तेमाल कर रही हूँ। चीज़ आप अच्छे से ऐड करें। इसमें अब हम डाल देंगे हमारी फेवरेट toppings. मैं यहाँ पे डाल रही हूँ हरी शिमला मिर्च, पीली शिमला मिर्च, लाल शिमला मिर्च और थोड़ा सा कटा हुआ प्याज। आप चाहें तो इसे सिर्फ चीज़ के साथ भी बना सकते हैं। अब जो हमने तवा अच्छे से गर्म किया था उसे हम इस तरह से पैन पे रख देंगे। ऐसा करने से हमारे पैन को ऊपर से और नीचे से इक्वल हीट मिलेगी, जिससे हमारा चीज़ बहुत ही अच्छे से मेल्ट हो जाएगा। फ्लेम को आप लो से मीडियम पे ही रखें और इसे तब तक cook करें जब तक कि चीज़ अच्छे से मेल्ट नहीं हो जाता। अब पाँच से दस मिनट के बाद आप देख सकते हैं कि चीज़ बहुत ही अच्छे से मेल्ट हो गई है और हमारा इंस्टेंट homemade pizza एकदम रेडी है। पंद्रह से बीस मिनट में ये रेसिपी बन के तैयार भी हो गई। आप इसे ज़रूर ट्राई करें, ये आपके घर में सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। ये रेसिपी एकदम इंस्टेंट है। इसे हमने बिना यीस्ट के बनाया है। pizza पे अब हम ऊपर से डाल देंगे थोड़ी सी oregano. आप चाहें तो थोड़े से चिली फ्लेक्स भी ऐड कर सकते हैं। मैं यहाँ पे सिर्फ oregano का इस्तेमाल कर रही हूँ। इसे आप गर्मा गर्म सर्व करें और एंजॉय करें। ये रेसिपी आप ज़रूर बनाएं। बहुत ही कम टाइम में ये बन के रेडी हो जाती है। आपके घर में ये बच्चों को और बड़ों को सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। आप चाहें तो इसमें अपनी फेवरेट toppings ऐड कर सकते हैं। इसमें आप ऑलिव्स डाल सकते हैं, पनीर डाल सकते हैं। अगर आपके पास पीली और लाल शिमला मिर्च नहीं है तो इसे आप स्किप कर लें। ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा इजी है। बिना ओवन के हमने इसे बहुत ही कम ingredients से बनाया है और ये सारे ingredients आपके किचन में इजीली अवेलेबल होते हैं। ये रेसिपी आप बनाएं और घर में सबको ज़रूर खिलाएं। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो आप इसे लाइक कर दें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दें। Thanks for watching.